हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं lauki aur masoor dal ki sabji. गर्मियों के सीजन में हल्का पतला सब्जी खाना बहुत ही ज़रूरी होते हैं। dal से बनी हुई बहुत सारे रेसिपी आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल में। ये जो lauki dal बनाने जा रहे हैं ये कम से कम मसाले के अंदर बन के रेडी हो जाते हैं, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। आप इसको रोटी, पराठा या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। एक पीस लौकी लिए हैं, आप चाहें तो इससे बड़े या छोटे साइज के लौकी भी ले सकते हैं। एक पिलर के मदद से लौकी में से सारे छिलके को हटा देंगे। छिलके को हटाने के बाद लौकी को धो के साफ कर लिए हैं। लौकी के आगे के हिस्से को काट के निकाल देंगे। बस इतना सा पार्ट हमें काट के निकाल देना है। लौकी को इस तरीके से मोटे-मोटे पीसेस में काट लेंगे। अब हर एक लौकी के पीसेस को बीच में से काट लेंगे। सारे कटे हुए लौकी को एक कटोरी के अंदर रख लिए हैं। अब इस कटोरी को रख देंगे साइड में। एक कटोरी masoor dal लिए हैं, dal को डाल देंगे एक बाउल के अंदर। dal के अंदर ऐड कर देंगे ढेर सारे पानी। dal को इस तरीके से रगड़ते हुए चार पांच पानी से धो के साफ कर लेंगे। dal को चार पांच पानी से धो के साफ कर लिए हैं। अब एक प्रेशर कुकर के अंदर ऐड कर देंगे कटी हुई लौकी। लौकी के साथ साथ ऐड कर देंगे masoor dal. जिस कटोरी के नाप से एक कटोरी masoor dal लिए थे, सेम कटोरी के नाप से ऐड कर देंगे साढ़े तीन कटोरी पानी। स्वाद अनुसार ऐड कर देंगे नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो पीस दालचीनी, दो पीस इलायची और पाँच पीस लौंग ऐड कर देंगे। इससे dal के अंदर बढ़िया फ्लेवर आते हैं। अब सारे चीज़ों को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
कुकर के ढक्कन बंद करने के बाद हाई फ्लेम में दो सीटी आने तक dal को पका लेंगे। दो सीटी आने के बाद कुकर को ठंडा होने के लिए छोड़ दिए थे दस मिनट के लिए। उसके बाद ही ढक्कन हटाए हैं। Dal और लौकी देखिए अच्छे से पक चुके हैं। अगर आप इससे भी पतला dal खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर दीजिए कुकर के अंदर। नॉर्मल पानी बिल्कुल भी ना डालें, वरना dal का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे डेढ़ टेबल स्पून के जितना सरसों के तेल। आप जो भी तेल में खाना बनाते हैं उस तेल के अंदर इस सब्जी को बना सकते हैं। एक पीस सूखा लाल मिर्च और एक पीस तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। मिर्ची और तेज़पत्ता को आठ से दस सेकंड के लिए भुनने के बाद ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून कलौंजी। कलौंजी के साथ साथ ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा और हाफ टी स्पून राई। मसाले को अच्छे से चटकने देंगे। मसाले चटक गए हैं, अब ऐड कर देंगे हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। मसाले के साथ अदरक लहसुन को मिक्स करते हुए भुनेंगे आठ से दस सेकंड के लिए। ऐड कर देंगे लंबाई में कटी हुई एक बड़े साइज के टमाटर। टमाटर के साथ साथ ऐड कर देंगे नमक। नमक डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि हमने dal बॉईल करते टाइम भी नमक ऐड किए थे। सारे मसाले को एक साथ मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक टमाटर हल्का सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर देखिए हल्का सॉफ्ट हो चुके हैं। अब कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे टुकड़ों में कटी हुई दो पीस हरी मिर्च। मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून चीनी। चीनी डालने से dal का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आते हैं, इसलिए चीनी को स्किप मत करिएगा। चीनी के साथ साथ ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। सारे मसाले को एक साथ मिक्स करते हुए स्लो फ्लेम में भुनेंगे एक मिनट के लिए। मसाले को भुनते हुए एक मिनट हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे उबला हुआ dal. मसाले के साथ dal को मिक्स करने के बाद dal के अंदर बॉयल आने देंगे। Dal के अंदर देखिए बॉयल आ चुके हैं। अब ढक के स्लो फ्लेम में छोड़ देंगे तीन मिनट के लिए, जिससे कि मसाले का जो फ्लेवर है वो dal के अंदर अच्छे से आ जाए। तीन मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाएंगे।
lauki aur masoor dal ki sabji एकदम रेडी हो चुके हैं सर्व करने के लिए। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। अब lauki aur masoor dal के सब्जी को सर्व कर लेते हैं। एक सर्विंग बाउल के अंदर dal को सर्व कर लिए हैं। एक बार इस तरीके से बनी हुई lauki aur masoor dal के सब्जी को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके lauki aur masoor dal के सब्जी कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और इन्जॉय कीजिए। Thanks for watching.